बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज दुनिया भर में एंटीबायोटिक्स वीक और bacteria स्ट्रॉन्ग होते जा रहे हैं। इसकी सबसे बड़ी रीज़न है मिस यूज़ ऑफ एंटीबायोटिक्स। इस वजह से bacteria ने कुछ मैकेनिज़म्स अडॉप्ट कर लिए हैं जिसके तहत वो एंटीबायोटिक्स में रेजिस्टेंस डेवलप कर चुका है या कर रहा है। तो आज की वीडियो में हम स्टडी करेंगे मैकेनिज़्म ऑफ Bacterial Resistance को। एंटीबायोटिक्स की ये मेरी दूसरी वीडियो है। फर्स्ट वीडियो में हमने स्टडी किया था कि पेनिसिलिन्स कैसे दरियाफ्त हुई, पेनिसिलिन्स का मोड ऑफ एक्शन क्या है और पेनिसिलिन्स को बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स क्यों कहते हैं। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मैकेनिज़्म ऑफ Bacterial Resistance को। तो सबसे पहले हम ड्रग रेजिस्टेंस को स्टडी करते हैं। Drug resistance is the reduction in effectiveness of drug in curing disease. अब हम स्टडी करेंगे मैकेनिज्म ऑफ Bacterial Resistance को। इसमें बहुत सारे मैकेनिज्म हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट जो मैकेनिज्म है वो है enzymes inactivation, modification of target sites, reduce cell permeability, efflux pump. ये वो चार मैकेनिज्म हैं जो bacteria ने अडॉप्ट कर लिए हैं अगेंस्ट एंटीबायोटिक्स। और अब वन बाय वन हम इनको स्टडी करते हैं। ये पिक्चर आप देख रहे हैं जिसमें bacteria का सेल दिखाया हुआ है और ये चार मैकेनिज्म दिखाए गए हैं जो bacteria ने अडॉप्ट कर लिए हैं। कोई भी ड्रग दो तरह से ही अपना एक्शन देती है, या तो रिसेप्टर लेवल पर जाके अपना एक्शन देती है या एंजाइम लेवल पर अपना एक्शन देती है। यहाँ bacteria ने क्या किया है कि अपना रिसेप्टर्स की तादाद को बढ़ा लिया है या रिसेप्टर के साइज़ को चेंज कर लिया है। एंटीबायोटिक्स ने जिस रिसेप्टर पे आके बाइंड होना है उन रिसेप्टर्स में मॉडिफिकेशन कर ली है। एक और मैकेनिज्म किया है कि एंटीबायोटिक्स का दाखिला ही बंद कर दिया है सेल के अंदर, ब्लॉक कर ली है पेनिट्रेशन, जिसकी वजह से एंटीबायोटिक्स bacteria के सेल के अंदर पेनिट्रेट ही नहीं कर पाते। एक और मैकेनिज्म है जिसमें bacteria एंजाइम्स प्रोड्यूस करता है और उन एंजाइम्स में पेनिसिलिनेज एंजाइम है, बीटा लैक्टमेज एक एंजाइम है और भी बहुत सारे एंजाइम्स हैं और इन एंजाइम्स की मदद से bacteria एंटीबायोटिक्स को इनफेक्टिव बना देता है। एक और मैकेनिज्म है ई फ्लक्स पंप। कुछ पंप बना लिए हैं bacteria ने, वो पंप क्या करते हैं, सेल के अंदर आए हुए एंटीबायोटिक्स को सेल से उठा के बाहर फेंक देते हैं।
तो अब वन बाय वन हम इन मैकेनिज्म को स्टडी करते हैं। एंजाइम्स इनएक्टिवेशन, एंजाइम्स इनएक्टिवेशन में बीटा लैक्टमेज एंजाइम है जो कि bacteria प्रोड्यूस करता है अगेंस्ट बीटा लैक्टम antibiotics. और बीटा लैक्टम antibiotics में चार एंटीबायोटिक्स हैं, पेनिसिलिन्स, सेफ्लोस्पोरिन्स, कार्बापेनम्स और मोनोबैक्टम्स। इन एंटीबायोटिक्स के केमिकल स्ट्रक्चर में बीटा लैक्टम रिंग प्रेजेंट होता है, इसी वजह से इनको बीटा लैक्टम antibiotics कहते हैं। Bacteria क्या करता है कि bacteria एक एंजाइम प्रोड्यूस करता है जिसका नाम है बीटा लैक्टमेज। ये एंजाइम बीटा लैक्टम antibiotics के बीटा लैक्टम रिंग को डिस्ट्रॉय कर सकता है या कर देता है। और इनमें से कुछ एंटीबायोटिक्स ऐसे हैं जो बीटा लैक्टमेज एंजाइम की वजह से इनएफेक्टिव हो चुके हैं, जिनमें रेजिस्टेंस डेवलप हो चुकी है। टारगेट साइट मॉडिफिकेशन, यहाँ bacteria क्या कर रहा है कि अपने वो रिसेप्टर्स, जिन रिसेप्टर्स पर एंटीबायोटिक्स ने आके बाइंड होना है और अपना एक्शन देना है, उन रिसेप्टर्स को ही मॉडिफाई कर चुका है। या तो रिसेप्टर्स का साइज़ बढ़ा चुका है या उनकी शेप्स में तब्दीली कर ली है। तो इस तरह से antibiotic को इनफेक्टिव कर दिया है या कर सकता है, जिसमें टारगेट साइट्स मॉडिफिकेशन है। रिड्यूस परमिएबिलिटी, यहाँ bacteria ने क्या किया है कि अपने सेल में परमिएबिलिटी को रिड्यूस कर लिया है। परमिएबिलिटी रिड्यूस होने से antibiotic जो है वो सेल के अंदर पेनिट्रेट ही नहीं कर पाएगा। और कुछ पंप उसने प्रोड्यूस कर लिए हैं जिनके वजह से वो एंटीबायोटिक्स को अपने सेल में से उठा के बाहर फेंक देता है। तो ये वो कुछ मैकेनिज़्म थे जिनके तहत bacteria antibiotics में रेजिस्टेंस डेवलप कर चुका है। अब हम बात करेंगे कि हम एंटीबायोटिक्स की रेजिस्टेंस को कैसे कम कर सकते हैं। तो हमें एंटीबायोटिक्स हमेशा डॉक्टर की हदायत के मुताबिक ही इस्तेमाल करने चाहिए, सेल्फ मेडिकेशन कभी नहीं करनी चाहिए। और जितने दिन के लिए antibiotic का ट्रीटमेंट डॉक्टर ने एडवाइस किया है, हमें वो ट्रीटमेंट कंप्लीट करना चाहिए। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें चैनल को।